तो नमस्कार दोस्तों, हम बात करने वाले हैं कि अपना allahabad bank का बैलेंस हम मिस कॉल से किस तरह जान सकते हैं। हाँ दोस्तों, काफ़ी लोगों का सवाल है और काफ़ी लोग कहते हैं कि मेरा जो मोबाइल नंबर है बैंक से लिंक है, बैंक में रजिस्टर है, फिर भी मैं मिस कॉल से अपना balance check नहीं कर पा रहा हूँ। तो आज का वीडियो में इसके बारे में बात करने वाला हूँ कि अगर आपका भी सेम प्रॉब्लम है तो आप मतलब बहुत ही आसानी से कर पाएंगे। आज मैं एक मेथड बताने वाला हूँ जिसकी मदद से आप जो है अपना बैंक में मिस कॉल सर्विस जो है एक्टिवेट कर सकते हैं और उसके बाद दोस्तों आप बहुत ही आसानी से बस एक मिस कॉल से अपना बैंक का बैलेंस जो है चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि भले ही आपका मोबाइल नंबर आपके बैंक से लिंक है, लेकिन दोस्तों जब तक आप अपना बैंक से मिस कॉल सर्विस जो है अपना मोबाइल नंबर पे एक्टिवेट नहीं करते हैं तब तक दोस्तों आप इसका फ़ायदा नहीं उठा सकते हैं। तो आपको लगता है कि आपका अकाउंट में सर्विस जो है एक्टिवेट नहीं है तो आपको वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं सुजीत, आप सभी का janta help चैनल में फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। तो चलो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आपको एक मिस कॉल करना है इस नंबर पे। हाँ दोस्तों, नंबर आपके डिस्प्ले पे शो होता होगा, तो आपको जो है इस नंबर पे मिस कॉल करना है। तो उसी मोबाइल से करना है जो कि आपका बैंक अकाउंट में लिंक है, उसी सिम से आपको जो है इस नंबर पे मिस कॉल करना है। तो आपका बैंक में दोस्तों मिस कॉल सुविधा जो एक्टिवेट होगा तो आपका बैलेंस आपके पास जो है देखने को मिल जाएगा, आपके पास एक मैसेज आएगा जिसके थ्रू। लेकिन दोस्तों वहीं अगर आपका मोबाइल नंबर जो आपका बैंक से लिंक नहीं है तो आपके पास कुछ इस तरह का मैसेज आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों, मेरा भी पहले यही मैसेज आया था, your mobile number is not register for this service, मतलब इस सर्विस के लिए हमारा मोबाइल नंबर जो है रजिस्टर नहीं है। और यहाँ पे ये भी लिखा है कि टाइप आर ई जी, और यहाँ पे कुछ इस मैसेज जो लिखा है जो कि आप सेंड करेंगे तो आप मतलब उसमें रजिस्टर कर पाएंगे, वो भी बहुत ही आसानी से। तो मेरा ही मोबाइल नंबर इस सर्विस के लिए एक्टिवेट नहीं था, रजिस्टर नहीं था, और यही मतलब प्रोसेस जो है मैं किया। उसके बाद दोस्तों मैं बस एक मिस कॉल से अपना अकाउंट का डिटेल जो है चेक कर पाता हूँ, अकाउंट का बैलेंस जो है चेक कर पाता हूँ। तो उसके लिए आपको करना क्या है, सिंपली आपको जो है मैसेज बॉक्स में जाना है। जैसे कि आपको मैं बता दूँ, यहाँ पे जिसे आप देख सकते हैं ये नंबर है, तो इसी नंबर पे मुझे मैसेज करना है। तो सिंपली हमको जो यहाँ पे मैसेज बॉक्स में आपको लिखना क्या है, यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों आपको लिखना है आर ई जी कैपिटल में, और उसके बाद दोस्तों स्पेस दे के आपका जो अकाउंट नंबर यहाँ पे डालना है। हाँ दोस्तों, अपना अकाउंट नंबर यहाँ पे डाल के दोस्तों आपको सिंपली सेंड कर देना है। जैसे आप सेंड करते हैं तो आपके पास एक फिर से रिटर्न मैसेज आएगा, और तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैसेज यही है कि यहाँ पे देखिए दोस्तों, your account has been registered successfully. और उसके बाद दोस्तों फिर से आपके पास मैसेज आएगा और आपका अकाउंट का बैलेंस जो है कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाएगा। और अगर आपका बैलेंस का मैसेज नहीं आता है तो फिर से आपको उस नंबर पे मिस कॉल मारना है और उसके बाद दोस्तों हंड्रेड परसेंट जो है आपका अकाउंट का बैलेंस आपके सामने देखने को मिल जाएगा।
तो यहाँ पर दोस्तों कुछ ही ऐसे बैंक है जिससे मतलब जो है मिस कॉल का सर्विस एक्टिवेट करने का प्रोसेस आप ऑनलाइन कर पाएंगे। और काफ़ी ऐसे बैंक है जिसमें दोस्तों अगर आपको चाहिए तो आपको बैंक में जाके ब्रांच में विजिट करना ही पड़ेगा, वहीं पे जाके वो आपको एक्टिवेट करना होगा। तो I hope कि दोस्तों सीख गए होंगे कि allahabad bank में मिस कॉल सर्विस किस तरह एक्टिवेट करते हैं और किस तरह आप चेक करते हैं। तो thank you दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगले बार मिलेंगे फिर एक नई वीडियो के साथ। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, दोस्तों शेयर करें। आपके उनको कोई सवाल या सुझाव हो तो कौन बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। और अभी तक आप हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो वीडियो के नीचे लाल रंग का बटन है, उसको अगर सब्सक्राइब कर घंटी को इनेबल कर दिए ताकि इस तरह वीडियो से आप हमेशा अपडेट रह सके। तो thank you तो फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।